Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं एक बार आपको पहले ओवरव्यू दे देता हूं कि लास्ट दो लेसन्स में हमने क्या किया है। तो सबसे पहले हमने क्या किया था कि हमें अपने google ads की कन्वर्जन ट्रैक करना था। कन्वर्जन, राइट, हम क्या ट्रैक करना चाहते थे? कन्वर्जन, कितने सेल हुई, कितनी लीड्स हुई, और ये हम किसके लिए ट्रैक कर रहे हैं? Search ads, not shopping ads. Shopping का हम बाद में देखेंगे कि वो कैसे होता है, राइट। तो ये कन्वर्जन हमें ट्रैक करना था। तो इसके दो तरीके थे, है ना। तरीका नंबर वन क्या था? Tracking through Google Analytics, right. तो इसमें हमने क्या किया, सबसे पहले तो हमने अपनी वेबसाइट पे google टैग मैनेजर इंस्टॉल किया, ठीक है, google टैग मैनेजर इंस्टॉल किया। देन हमने दूसरा काम क्या किया, हमने google एनालिटिक्स अकाउंट क्रिएट किया, ठीक है। तीसरा, हमने google एनालिटिक्स और google एनालिटिक्स इंस्टॉल किया थ्रू google टैग मैनेजर, ये किया हमने, ठीक है। देन अगला काम हमने क्या किया, हमने google एनालिटिक्स के अंदर गोल क्रिएट किए, ठीक है। ये गोल क्रिएशन क्या था? गोल बेसिकली हमें ये बताता है कि, अ, कोई भी चीज है जो आपके लिए मायने रखती है, वो अचीव हुआ कि नहीं हुआ, वो हम ट्रैक कर सकते हैं through goals in Google Analytics, ठीक है। तो वो हमने गोल क्रिएट किया। देन हमने क्या किया, हम गए google ads के अंदर, हमने कन्वर्जन क्रिएट किया। और ये क्रिएट कैसे हमने किया? By importing Google Analytics goal, ठीक है, ये हमने बड़ा सिंपल काम किया था स्टेप नंबर वन में। देन हमने एक और तरीका किया था कल के लेसन में, तरीका नंबर टू। तरीका नंबर टू क्या था कि हम google ads में गए और वहां जाके हमने कन्वर्जन क्रिएट किया, कन्वर्जन, कन्वर्जन क्रिएट किया। अब इस कन्वर्जन को इंस्टॉल करने के दो तरीके थे, एक थे टैग मैनेजर के थ्रू और एक था कस्टम एचटीएमएल। वैसे तो हमने दोनों ही काम थ्रू टैग मैनेजर किए थे। इस वाले काम में क्या था, इसमें हमारे पास था कन्वर्जन लेबल, राइट। अब देखो हमें क्या करना है। ये जो काम हमने सारा किया था ये किया था फॉर कन्वर्जन ट्रैकिंग। अब हम चाहते हैं रीमार्केटिंग करना भी, राइट। क्या चाहते हैं हम कि हम रीमार्केटिंग भी कर सकें। तो इस केस में हमें क्या करना है, जस्ट अ सेकेंड, अगला काम हमें क्या करना है, रीमार्केटिंग। अब रीमार्केटिंग करने के भी दो तरीके हैं, तरीका नंबर वन, तरीका नंबर टू। तरीका नंबर वन जो कि बेस्ट है, and that is Google Analytics के थ्रू। हम ऑलरेडी अपना गूगल एनालिटिक्स और गूगल एडवर्ड्स इंटीग्रेट कर चुके हैं। हमें बस एक ऑप्शन अनेबल करना है ताकि हम रीमार्केटिंग रन कर सकें थ्रू गूगल एनालिटिक्स। वो ऑप्शन क्या है, तो आपको गूगल एनालिटिक्स में आना है और आपको जाना है एडमिन के अंदर, ठीक है, आपको जाना है एडमिन के अंदर और यहां पे देखो आपके पास एक ऑप्शन आएगा, एक सेकंड देख लेते हैं एग्जैक्टली किसके अंदर है वो, जस्ट अ सेकंड, नहीं ये तो यूजर मैनेजमेंट है, डेटा कलेक्शन, एग्जैक्टली, देखो जी, आपको कहाँ आना है, अपने गूगल एनालिटिक्स के अंदर। देन आप यहाँ एडमिन पे जाओगे, देन आपके पास ट्रैकिंग इन्फो का ऑप्शन है, आपको ट्रैकिंग इन्फो पे जाना है। Then you need to go to data collection, right. और डेटा कलेक्शन में आप आओगे तो रीमार्केटिंग का ऑप्शन है, इसे कर दो अनेबल और इसे कर दो सेव, दैट्स इट। ठीक है, अनेबल और सेव, ये सिंपल तरीका है, तरीका नंबर वन। अब आप गूगल एनालिटिक्स से ऑडियंस बना के उसे रीमार्केट कर सकते हो, बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज्यादा इजी, राइट। कल और परसों जो लेसन में हमने सीखा था वो था कन्वर्जन ट्रैकिंग, हम कन्वर्जन ट्रैक कर रहे थे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें रीमार्केटिंग का ऑप्शन अनेबल करना है। रीमार्केटिंग का ऑप्शन अनेबल करने के लिए अगेन दो ऑप्शन है, option number one Google Analytics, option number two Google tag, sorry option number two Google Analytics and option number two through Google Ads. Google Analytics में क्या करना है हमें, तो सबसे पहले हम अपने गूगल एनालिटिक्स और गूगल एडवर्ड्स को क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, जो कि हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अब हमें क्या करना था, अब हमें एक बहुत ही सिंपल काम करना है, हमें बस एडमिन के अंदर जाना है, ट्रैकिंग इन्फो के अंदर जाना है और, अ, डेटा कलेक्शन में जाके हमें रीमार्केटिंग फीचर अनेबल कर देना है, दैट्स इट। अब है तरीका number two, which is through Google Ads. ये तरीका भी बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान है। हम क्या करेंगे, google ads का एक कोड होगा, एक ट्रैकिंग कोड होगा जो हम अपने वेबसाइट पे डाल देंगे जाके। बहुत ही बहुत ही ज्यादा आसान, ठीक है। कैसे करोगे वो काम, तो सबसे पहले आओ google ads के अंदर, देन जाओ टूल्स एंड सेटिंग्स के अंदर और देन जाओ ऑडियंस मैनेजर के अंदर। कैसे करोगे, tools and settings, then audience manager, और यहां पे आपको जाना है ऑडियंस सोर्सेस, और यहां पे आपको google ads दिख रहा है, इसके नीचे आपको एक ऑप्शन दिखेगा सेटअप, मेरे पे दिख नहीं रहा अभी, आपको दिखेगा google ads के नीचे सेटअप का ऑप्शन दिखेगा। जैसे ही आप उस सेटअप को क्लिक करोगे आपके पास एक ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। google ads के नीचे आपको सेटअप का ऑप्शन दिखेगा, जैसे ही आप उसे क्लिक करोगे यहां पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। देखो आपसे दो चीजें पूछ रहा है, पहला कलेक्ट जनरल वेबसाइट डेटा और दूसरा कलेक्ट स्पेसिफिक डेटा। अगर हमें डायनेमिक रीमार्केटिंग ads रन करनी है तो हम करेंगे दूसरा ऑप्शन, अगर हमें नॉर्मल रीमार्केटिंग ads रन करनी है तो हम लेंगे पहला ऑप्शन। अभी हमें डायनेमिक रन नहीं करनी, वो हम करेंगे ई कॉमर्स के लिए, तो हम लेंगे पहला ऑप्शन।
ठीक है, हम लेंगे पहला option, only collect general website visitors data. तो हमने लिया पहला ऑप्शन, फिर हम गए एडवांस सेटिंग, यहां हमें कुछ नहीं करना, और हमने किया सेव एंड कंटिन्यू। अब करो इंस्टॉल द टैग योरसेल्फ। अब देखो ये कोड आ रहा है, ये कोड आ रहा है, ठीक है। ये कोड जाके हमें अपने वेबसाइट पे इंस्टॉल करना है, ठीक है। ये कोड हमें अपने वेबसाइट पे इंस्टॉल करना है। इसे हमने किया कंट्रोल सी, हम गए, अब कहां जाएंगे, अब हम जाएंगे गूगल टैग मैनेजर पे। हम गए गूगल टैग मैनेजर, हमने गूगल टैग मैनेजर ओपन किया और हम गए अपने वेबसाइट पे और हम गए टैग पे और हमने किया न्यू टैग और टैग का नाम लिख दो google ads रीमार्केटिंग और यहाँ पे जाओ और यहाँ पे आप करो कस्टम एच टी एम एल और ये कोड कर दो पेस्ट। अब ट्रिगरिंग पे जाओ और यहाँ ले लो ऑल पेजेस और इसे कर दो सेव और इसे कर दो सबमिट, इसे कर दो पब्लिश, इसे कर दो कंटिन्यू। अब जाओ वर्क स्पेस पे, लग गया कोड। अब एक हम इसे चेक कैसे कर सकते हैं, तो आप जाओ सॉफ्ट बी टू डॉट, जो हमारी वेबसाइट है, जो आपकी वेबसाइट है, आप उस वेबसाइट पे जाओगे और इसे कर दो यहां से प्रीव्यू, प्रीव्यू किया, गए वेबसाइट के ऊपर और इसे किया हार्ड रिफ्रेश और अब देखो नीचे टैग्स आ जाएंगे जो जो इस वेबसाइट पे फायर हो रहे हैं। ये देखो google ads रीमार्केटिंग आ रहा है, सही से फायर हो रहा है। ये google ads conversion tracking fire नहीं हो रहा। आपको याद है क्यों फायर नहीं हो रहा? क्यों फायर नहीं हो रहा? इसलिए फायर नहीं हो रहा क्योंकि कल हमने ये टैग फायर किया था जस्ट कार्ट पेज पे, अभी मैं होम पेज पे हूं इसलिए ये एड फायर नहीं हो रहा, बट रीमार्केटिंग फायर हो रहा है तो मेरा डेटा आराम से अब जा रहा है google ads के पास और मैं रीमार्केटिंग ads रन कर सकता हूं। ठीक है, बहुत ही सिंपल। अब यहां से कर दोगे लीव प्रीव्यू मोड और इसे कर दोगे ओके। ठीक है जी, समझ गए कितना ज्यादा इजी है। तो दो तरीके हैं, पहला सबसे best which is through Google Analytics, just Google Analytics में जाओ और वहां से रीमार्केटिंग का ऑप्शन एनेबल कर दो। मेक श्योर कि इससे पहले google ads और गूगल एनालिटिक्स इंटीग्रेटेड है, वो हमने लास्ट क्लास में किया था। देन दूसरा तरीका क्या है, through Google ads, simple Google ads में जाओ, ऑडियंस, uh, मैनेजर में जाओ वहां पे ऑडियंस सोर्सेस में जाओ, वहां पे google ads पे जाओ और वहां से सेटअप करो और वहां से कोड लो और जाके गूगल टैग मैनेजर के थ्रू हर पेज पे फायर कर दो। बहुत ही ज्यादा सिंपल है, ठीक है। तो अब आप सीख चुके हो कैसे कन्वर्जन फायर कर सकते हो, अब आप सीख चुके हो कैसे आप रीमार्केटिंग फायर कर सकते हो, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.